Guys welcome back to tech FC. आज हम आपके लिए कुछ खास apps लेकर आए हैं जो कि आपके स्मार्टफोन में शॉर्टकट्स बना सकते हैं, जिससे आपका काम काफी आसान हो जाएगा। अगर आप ये apps यूज करेंगे सो आप अपने आइडियाज को इजीली प्रेजेंट कर पाएंगे और आपके फोन की परफॉर्मेंस भी इन ऐप से बढ़ जाएगी। तो इनको एक बार ट्राई जरूर करिएगा। And let's begin with app number eight, edge block. Edge block app आपकी स्क्रीन पर दोनों ही साइड्स बना देता है जिन पर आपका टच वर्क नहीं करेगा। इस ब्लॉक की थिकनेस को कम या ज्यादा कर सकते हैं एंड एज को ट्रांसपेरेंट या इनविजिबल रख सकते हैं। एज की कलर्स एंड ओपेसिटी को भी चेंज कर सकते हैं। इस ऐप में कुछ एडवांस ऑप्शन भी हैं, जैसे कि पोर्ट्रेट या लैंडस्केप मोड में भी यहाँ आप अप्लाई कर सकते हैं और टॉप या बॉटम में भी एज ब्लॉक अप्लाई हो जाएगा। अगर आपको नेविगेशन ड्रॉन ओपन करने में प्रॉब्लम आ रही है तो ये ऑप्शन भी टॉगल कर सकते हैं। अगर आप अनवांटेड टच होने से बचाना चाहते हैं तो ये ऐप अमेजिंग है और फिर आपके एजेस पर गलत क्लिक नहीं होगा। मीरो बोर्ड। दोस्तों मीरो आपके आइडियाज को मैनेज करने के लिए बहुत ही अच्छा बोर्ड ऐप है, जहां पर आप एक एम्प्टी बोर्ड पर अपने आइडियाज को और थॉट्स को लिख सकते हो। प्रेजेंटेशन के लिए यहाँ कई सारे ऑप्शन हैं, जैसे कि पेन, टेक्स्ट, स्टिकी नोट्स। अगर आप अपने फ्रेंड्स के साथ किसी प्रोजेक्ट पे काम कर रहे हो तो उसके लिए भी ये ऐप काफी अमेजिंग है। मैंने इसमें स्टिकी नोट्स अप्लाई किए और वहां बिल्कुल थ्री डी शेडोज दे रहा है ये, है ना। इनके कलर्स भी आप अपने हिसाब से चेंज कर सकते हैं और टेक्स्ट भी स्टाइल कर सकते हैं। स्क्रीन पर you can leave comments and इस आइकन से कमेंट्स देख पाएंगे। इस ऐप में कई सारे डिफॉल्ट शेप्स हैं जिनके sizes and colours again customizable है। स्क्रीन को आप काफी हद तक जूम आउट कर सकते हैं और लेफ्ट कॉर्नर वाले आइकन पर क्लिक करके आप अपने नोट्स भी क्रिएट कर सकते हैं। Edge card launcher. Edge card launcher app phone के डिफरेंट फंक्शंस को यूज करने के लिए एक अच्छा शॉर्टकट है। सबसे पहले ये लॉन्चर ओपन कर देता हूं और अब आप स्क्रीन के लेफ्ट साइड में स्वाइप करेंगे तो आपके सामने ये पॉपअप ओपन होगा, जहां से आप flash light, music, volume and setting को कंट्रोल कर सकते हैं। एंड यहां पर आप अपने कुछ फेवरेट apps को सेट कर सकते हैं ताकि वो आप इस डायलॉग में ही apps ओपन करें और इस ऐप में अपने कुछ फेवरेट कॉन्टैक्ट्स भी डालते हो। इस लॉन्चर को स्क्रीन के लेफ्ट या राइट साइड में डाल सकते हैं। सेंसिटिविटी लेवल्स को कम या ज्यादा किया जा सकता है एंड ये ऐप सच में आपका काम काफी आसान बना देता है। फ्लैश कार्ड्स। पढ़ाई करते हुए आप अपने जरूरी नोट्स को इस फ्लैश कार्ड ऐप में स्टोर करके रख सकते हैं। यहां मैं अपने डिफरेंट सेट्स क्रिएट कर सकता हूं और इस प्लस के आइकन से फ्लैश कार्ड बना सकते हैं। फ्लैश कार्ड में डालना होता है आपको name, description and language. Multiple flash cards में आप प्रैक्टिस सेक्शन में कुछ एक्टिविटीज परफॉर्म कर सकते हो, रैंडम टेस्ट भी क्रिएट कर सकते हैं एंड ऑडियो प्लेयर से अपने कार्ड्स को रीड आउट भी करवा सकते हैं। प्रोग्रेस में आप अपनी डेली प्रोग्रेस देख पाओगे और इसमें कई सारी कैटेगरीज के डिफरेंट सेट्स बनाए जा सकते हैं। ये ऐप आपकी पढ़ाई करते हुए काफी हेल्प कर सकता है और शायद आपके मार्क्स भी इससे इंप्रूव हो जाएंगे। क्यों, सही कहा ना? फ्लोमो नोट्स। नोट्स लेने के लिए ये कूल अप्रोच है। ऐप का डिजाइन काफी मिनिमल है एंड नोट्स लेने के लिए मैं यार इसको एक डिफॉल्ट ऐप बनाने के बारे में सोच रहा हूँ, आप भी सोच सकते हो। नोट्स लिखने से पहले आपको यहाँ व्हाट्स ऑन योर माइंड लिखकर दिया जा रहा है, जो कि Facebook से सिमिलर है। आपका हर नोट स्क्रीन के टॉप पर आ जाता है एंड यहाँ आप इन्हें काफी इजीली मैनेज कर सकते हो। नोट्स में बुलेट पॉइंट्स एंड हैशटैग्स भी डाले जा सकते हैं। टैग्स को एक्सेस करने के लिए ऐप में अलग सेक्शन बनाया गया है एंड ये ऐप वी चैट के साथ भी सिंक हो जाता है। नोट्स के साथ साथ आप इस ऐप में मीडिया लाइक फोटोज भी अपलोड कर सकते हैं एंड एंड इस ऐप को यूज करना सीमलेस है यार, तो किसी भी डिवाइस पर लॉग इन करके आप इसे एक्सेस कर सकते हैं। मस्त है ना। लिंकर, अपने पर्सनल लिंक्स पेज क्रिएट करने के लिए लिंकर ऐप बेहतरीन है। यहाँ आप कई सारे टेम्पलेट्स में से अपना फेवरेट चूज कर सकते हैं एंड उसको अपने अकॉर्डिंग कस्टमाइज कर सकते हो। इस ऐप में बहुत ही कम टेम्पलेट्स ही फ्री हैं। लिंक टाइटल पर क्लिक करने, लिंक का टाइटल एंड यूआरएल मैं यहाँ मेंशन कर देता हूँ। आप अपने पेज को डिफरेंट लेआउट्स में कन्वर्ट कर सकते हैं। लिंक के ऊपर कुछ सोशल आइकन्स हैं जहां आप अपने पर्सनल लिंक्स डाल सकते हैं। यहाँ पर आप अपने पर्सनल टेक्स्ट लिंक हेडर भी ऐड कर पाएंगे और सारी एडिटिंग कंप्लीट हो जाने के बाद ये पेज रेडी टू पब्लिश हो जाएगा। ऐप के फ्री वर्जन में आप एक ही लिंक पेज बना सकते हो। ये लिंक आप अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कर सकते हैं एंड इसका क्यूआर कोड भी अवेलेबल है। सही है ना। हेरमिट, दोस्तों ये ब्राउजर एप्लीकेशन ब्राउजर के अलावा लाइट apps भी क्रिएट करता है। यहाँ आपको कुछ apps प्री क्रिएटेड मिलेंगे जिनको आप होम स्क्रीन पर पेस्ट कर सकते हो, लेकिन ये एक्चुअल apps नहीं है, ये सिर्फ इनके लाइट वर्जन है यानी कि वेब वर्जन। एंड डिफॉल्ट में यहाँ कई यूजफुल apps हैं जैसे LinkedIn, Facebook, Reddit, guys TikTok भी है। जी हाँ, ये ऐप आपके फोन में बहुत सारा स्टोरेज भी बचा सकते हैं और आपका फोन भी फास्ट चलने लगेगा। अगर आप कोई दूसरा ऐप भी इंस्टॉल करना चाहते हैं तो उसका यूआरएल एंटर करके स्क्रीन पर डाल सकते हो। नीचे इन कैटेगरीज में apps डिवाइड हो जाती हैं एंड आप इन्हें जब चाहे तब रिमूव भी कर सकते हैं। ऐप का प्रीमियम वर्जन आप पाँच सौ पचास रुपए में परचेज कर सकते हैं। And guys our final app is gesture. ये ऐप थोड़े से आलसी लोगों के लिए ज्यादा यूजफुल है। किसी को कॉल करना हो, कोई ऐप ओपन करना हो या फिर वाईफाई ब्लूटूथ ऑन ऑफ करना हो, ये ऐप आपके सभी काम को जेस्चर से कर देता है। जी हाँ, सिंपली मैनेज जेस्चर में जाइए, ऐड करके कोई शेप ड्रॉ कर दो। मैं काम करता हूं, मैं सर्कल बना देता हूं, ठीक है, सबसे आसान। अब सेलेक्ट कर लीजिए और इससे क्या एक्शन करना है। जैसे मैंने यहाँ सेलेक्ट किया डायरेक्ट कॉल। अब कॉन्टैक्ट्स में से जिसको भी सेलेक्ट करेंगे ये उसको कॉल कर देगा। मैंने यहाँ पे एक कॉन्टैक्ट सेलेक्ट कर लिया है और अब ये शेप ड्रॉ करते ही तो इस ऐप ने उस नंबर पर कॉल कर दिया यार, सही है ना। ये ऐप सिर्फ कॉलिंग के लिए यूजफुल है। वाईफाई ब्लूटूथ तो आप क्विक सेटिंग से भी ऑन कर सकते हो यार, है ना। इसकी सेटिंग में एक्यूरेसी का ऑप्शन है, अगर एक्यूरेसी बढ़ा दी जाए तो आपको एक्यूरेटली शेप ड्रॉ करना होगा और कम कर दी जाए तो ऐप कंफ्यूज हो जाएगा। तो इसको सेंटर में ही रखना सही रहेगा, पता नहीं ऐप कंफ्यूज हो जाए तो किसी और को कॉल कर दे, इससे अच्छा है कि इसको सेंटर में ही रखो। तो दोस्तों आज के ये गजब यूटिलिटी apps आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें। अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो फटाफट सब्सक्राइब कर लेना। We will back soon, good bye.